Hello everyone, welcome to the channel Gyan Anveshan. मैं समीक्षा सिंह। तो गाइज आज हम अपनी साउथ इंडिया की रिवर्स को डिस्कस करेंगे। तो आज हम Narmada river को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर देखा जाए साउथ इंडिया यानी दक्षिण भारत की जितनी भी नदियां हैं वो किस प्रकार की नदियां हैं, वो हैं पेनिनसुलर रिवर्स। पेन-, पेनिनसुलर रिवर्स को हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था, जिसमें ये बताया गया था कि उनका जो वाटर जो होता है वो किसकी वजह से आता है, रेन वाटर, मतलब वर्षा का जल जो होता है, जितना, जितनी वर्षा होगी उतना ही जल उसमें प्रवाह होगा, ठीक है। तो जो स्रोत था जल का, कहाँ का, साउथ इंडिया की रिवर्स का, तो वो क्या है, रेन वाटर है। जबकि जो नॉर्थ इंडिया की जो रिवर्स है, जैसे ग-, गंगा हुई, ब्रह्मपुत्रा हुई, अ, इंडस रिवर जो देखी थी हमने, ठीक है, तो ये रिवर्स कैसी थी, अ, नॉर्थ इंडिया की थी, और इनका जो वाटर का जो सोर्स था वो क्या, वो क्या था, हिमालय, ठीक है, हिमालयन ग्लेशियर जो हैं, ओके, हिमालयन, ठीक है, हिमालयन ग्लेशियर्स क्या था, उसका सोर्स था। जबकि साउथ इंडिया की जो रिवर्स हैं उनका सोर्स क्या है, रेन वाटर। तो इसकी वजह से ये कैसी रिवर्स हैं, ये है सीजनल, क्योंकि रेन जो है पूरे साल तो पड़ता नहीं है, जब रेन, अ, बारिश आएगी उसी टाइम नदियों में पानी जो है प्रवाह होना शुरू होगा, ठीक है। तो एक रही ये बात। तो आज हम इसमें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में अपनी में दक्षिण भारत की, अ, नदियों में से जो मुख्य प्रमुख नदी है Narmada river, उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो सीरीज़ कंप्लीट करते रहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और पेपर सेकंड वाले जो, अ, बेसिकली एसएसटी से जो उन्होंने अप्लाई किया है उनके लिए, जो एसएसटी के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, अ, geography पोर्शन में भी आपका ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अब स्टार्ट करते हैं नर्मदा, नर्मदा नदी से, ठीक है। इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसे क्या कहा जाता है, लाइफ लाइन ऑफ एमपी, ठीक है, लाइफ लाइन ऑफ एमपी मतलब मध्य प्रदेश, ठीक है। अगर इसकी ओरिजिन की बात करी जाए, इसकी ओरिजिन की यानी उद्गम की बात करी जाए, तो उद्गम कहाँ से होता है इसका, अमरकंटक से, ठीक है। अमरकंटक कहाँ पे, एमपी, ओके। अब हम देखते हैं कि इसका बेसिकली हम यही देखते हैं, सबसे पहले हम ओरिजिन देखते हैं, फिर पाथ देखते हैं, फिर उससे अदर जो उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है वो देखते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें इसके पाथ की, ठीक है, तो इसका जो पाथ है बेसिकली वो कहाँ से कहाँ तक है, वो है मध्य प्रदेश से ये शुरू होती है, कहाँ से, अमरकंटक से, एमपी, फिर ये जाती है, अ, महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र, और फिर ये जाती है गुजरात, ओके, एंड देन ये कहाँ जाती है, बे ऑफ खंबट, यानी खंबट की खाड़ी। बे क्या होता है, खाड़ी, ठीक है। अब अगर हम बात करें इसके फ्लो डायरेक्शन की, तो ये कहाँ से कहाँ फ्लो हो रही है, ये हो रही है वेस्टवर्ड। तो ये कैसी रिवर है, इट इज़ वेस्टवर्ड रिवर, यानी, अ, इसका जो प्रवाह हो रहा है वो हो रहा है पश्चिम की तरफ, यानी इस तरफ, ठीक है। तो मैंने ये ऐसे शो किया है, जबकि ये इस तरीके से होगा, यानी सबसे पहले एमपी होगा, फिर म-, महाराष्ट्र होगा, फिर गुजरात में आती है, फिर मिल जाती है कहाँ पर, बे ऑफ खंबट में। तो इसका अगर देखा जाए तो ये कैसी नदी है, इट इज़ वेस्टवर्ड रिवर, ठीक है। मतलब मध्य प्रदेश, मान लो एमपी यहाँ है, ठीक है, फिर महाराष्ट्र यहाँ आ जाएगा, यानी एमपी से आए महाराष्ट्र में, फिर गुजरात में, फिर बे ऑफ खंबट में, ठीक है। तो ये कैसी डायरेक्शन हुई, वेस्ट ही तो हुआ, यानी ईस्ट यहाँ है और कहाँ पर फ्लो हो रहा है इसका, वेस्ट की तरफ। इस तरीके से इसका क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो आपसे पूछ लेगा एग्जाम में कि Narmada river किस तरह की रिवर है, तो ऑप्शन पू-, ऑप्शन दे देगा, आप कंफ्यूज मत होना, सीधे लगा देना वेस्टवर्ड रिवर है, ओके। अब हम देखते हैं कि ये कहाँ से गुजरती है, ठीक है, कहाँ से ये गुजरती है। तो बेसिकली ये गुजरती है, it passes through, it passes through rift valley. अभी हम देखेंगे कि रिफ्ट वैली बेसिकली होता क्या है, पूरा एकदम डिटेल में स्ट्रक्चर के थ्रू हम समझेंगे। तो जिसके कारण ये कोई भी डेल्टा नहीं बनाती, ठीक है। डेल्टा मैंने आपको क्या बताया था, सुंदरबन डेल्टा बताया था ना, ओके। तो सुंदरबन डेल्टा था, उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि नदी जो है पानी में आकर मिल रही है, समुद्र के पानी में, लेकिन उसके साथ बहुत सारे क्या आ रहे हैं, सेडिमेंट्स आ रहे हैं, ठीक है। मतलब जो कंकड़ पत्थर मिट्टी वगैरह जो भी चीज़ होगी वो भी क्या है समुद्र में आकर के मिल रही है। तो उसका हमने स्ट्रक्चर समझा था। तो जबकि इसमें ऐसा नहीं होता है, ये कैसे किससे गुजरती है, रिफ्ट वैली से। अभी हम देखेंगे कि रिफ्ट वैली बेसिकली होता क्या है, ओके। तो अब अगर हम देखें, अम, अगर बात करें इसकी, तो इसके कारण क्या है, किसी भी प्रकार का डेल्टा फॉर्मेशन नहीं होता। तो यानी हम लिख सकते हैं कि नो डेल्टा फॉर्मेशन, ठीक है। अब इसमें दो चीज़ हमने देखी, एक तो था डेल्टा और एक थी रिफ्ट वैली। ये दोनों ही जियोलॉजिकल फीचर्स होते हैं। तो हम इसको देखते हैं कि बेसिकली होता क्या है। मैं आपके सामने दो फिगर बनाऊंगी जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये चीज़ है क्या, ठीक है। तो मान लीजिए एक ये रिवर है, ओके, एंड then अब इसका जो वाटर का जो फ्लो है वो इस डायरेक्शन में, मान लीजिए, ठीक है, इस डायरेक्शन में हो, इस डायरेक्शन में हो, ठीक है। तो अगर हम इसकी Narmada river, Narmada river की बात करें तो इसका किधर होगा, इधर से इधर, ठीक है। तो आप कैसे भी मान सकते हैं, मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ रिफ्ट वैली बेसिकली होता क्या है। तो अगर देखें इसको तो ये अपने साथ क्या लाएगा, जितने भी सेडिमेंट्स होंगे उनको लाएगा। क्या है ये, पानी, ठीक है, लाएगा कि नहीं। अब ये हैं, इसमें बहुत बड़े बड़े क्या हैं, खड्डे हैं, गड्ढे जैसे हैं। तो क्या होगा, पानी के साथ ये बहते हुए आ रहे हैं, तो कुछ यहाँ भी आ जाएंगे, ठीक है। अभी आगे बहते जा रहे हैं, ओके। तो क्या होगा, कुछ यहाँ जमा हो गए इधर, तो आगे पहुँचे, कम पहुँचेंगे, कुछ इधर जमा हो जाएंगे। तो ऐसे ही करते करते ये जो सेडिमेंट्स हैं, यानी ये जो अवसाद हैं, छोटे मोटे कंकड़ पत्थर और हाउस होल्ड वेस्ट जैसे कि प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह सारी चीज़ें, तो ये कहाँ जमा हो जाएंगी, इधर, है ना। अब जो फाइनली जो वाटर जो पहुँचेगा तो वो कैसा पहुँचेगा, कैसा मिक्स होगा समुद्र में, वो प्योर ही तो होगा, मतलब उसमें किसी भी प्रकार की इम्प्योरिटीज़ नहीं होंगी, मतलब किसी भी प्रकार के सेडिमेंट्स या फिर या फिर हम कह सकते हैं कि अवसाद नहीं होंगे, ठीक है। तो इसी को हम कह देते हैं रिफ्ट वैली, यानी इसमें बहुत सारे भ्रंश बने हुए हैं, बहुत सारे खड्डे बने हुए हैं। तो कहाँ से होकर के गुजरती है ये जो बेसिकली ये जो पाथ है, ठीक है, रिवर का ये जो पाथ है वो क्या हो जाएगा, रिफ्ट वैली हो जाएगा, ठीक है। होप के आपके समझ में आ गया होगा। अब जो है डेल्टा नहीं बनता। अब हम देखते हैं कि बेसिकली डेल्टा होता क्या है, ठीक है, कि डेल्टा बेसिकली बनता कैसे है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये मैंने एक रिवर बनाई, ओके, एंड then अब इसका फ्लो हम इधर ही शो करते हैं, ठीक है, अब ये रिवर जा रही है, पानी जा रहा है, ठीक है। अब आप इसमें देख रहे होंगे रिफ्ट वैली वाले डायग्राम में और इस डायग्राम में कि इसमें जो है बहुत बड़े-बड़े क्या है, खड्डे बने हुए हैं, इसी में सेडिमेंट्स जमा हो गए, ठीक है। सेडिमेंट्स तो इसमें भी होंगे, लेकिन यहाँ क्या हुआ, सेडिमेंट्स यहीं जमा हो गए, वो आगे नहीं पहुँचे। जो पानी था वो बिल्कुल प्योर था, मतलब उसमें किसी भी प्रकार के अवसाद या फिर हम कह सकते हैं कि इम्प्योरिटीज़ नहीं थी, ठीक है। अगर देखा जाए तो इसमें क्या होगा, जितने भी सेडिमेंट्स होंगे वो तो सीधे-सीधे पानी के साथ बहकर चले जाएंगे ना, ठीक है। अब जब ये पानी बिल्कुल नदी के किनारे, मतलब जहाँ ये पानी समुद्र के पानी में मिलेगा, तो वहाँ क्या है, बहुत सारे सेडिमेंट जमा हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा, जैसे अगर इस पाथ को अगर हम इस तरीके से देखें, मान लो ये रिवर आ रही है और इधर है हमारा क्या, समुद्र का पानी, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बन जाता है, ठीक है, इस तरीके से ये स्ट्रक्चर बन जाता है। यहाँ पे जितने भी सेडिमेंट्स होंगे वो मिल जाएंगे और जो वाटर है वो तो चला ही जाएगा। ओके, तो ये जो स्ट्रक्चर है पर्टिकुलरली, पर्टिकुलरली ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो ट्रायंगुलर शेप का, ये ही क्या है हमारा डेल्टा है, ठीक है, यही क्या है हमारा डेल्टा है। और ये क्या है हमारे सेडिमेंट्स हैं, यानी यहाँ हम लिख देते हैं ये सेडिमेंट्स हैं, इसको हिंदी में हम कहते हैं अवसाद। ओके गाइस, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब जब ये नदी रिफ्ट वैली से गुजर रही है तो क्या होगा, ये इस प्रकार की नदी होगी, यानी ये क्या है, किसी भी प्रकार का डेल्टा नहीं बनाएगी, ठीक है। उम्मीद है आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब इसमें हम एक और चीज़ देखते हैं कि ये जो स्ट्रक्चर है, बेसिकली ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम और क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं estuary. Okay, E S T A U R I, estuary. Hindi में इसको कहते हैं ज्वारन, ज्वारंद मुख, ठीक है। बहुत ही टफ सा नाम है ये। आ, चलो इसे थोड़ा सा ऊपर लिख देते हैं, आपको नहीं आ रहा होगा, दिख नहीं रहा होगा ये बेसिकली। इसको क्या कह देंगे हम, एस्चुरी। हिंदी में क्या कहेंगे हम इसे, ज्वारंद मुख, ठीक है। और हम इसे क्या कह देते हैं, रिफ्ट वैली, ठीक है, रिफ्ट वैली कह देते हैं। ओके, तो ये आपको क्लियर हो गया। डेल्टा का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ट्रायंगल शेप का, मतलब नदी का पानी आया यहाँ मिला तो जो सेडिमेंट्स इकट्ठे होंगे वो कैसे होंगे, ट्रायंगल शेप में जो स्ट्रक्चर होगा वो बन जाएगा। मतलब सुंदरबन डेल्टा में इसी प्रकार का क्या है, स्ट्रक्चर बनता है। तो उम्मीद है आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब डेल्टा से जुड़ी हम कुछ चीज़ों को देखेंगे कि बेसिकली डेल्टा, अ, से रिलेटेड आपसे और क्या पूछा जा सकता है। ओके गाइज, ये आपकी क्लास एट्थ है आज की, सेवन लेक्चर्स आपके कंप्लीट हो चुके हैं, टाइम से चीज़ें चल रही हैं। आपके एग्ज़ाम आने से, अ, लगभग हम दस पंद्रह दिन पहले आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट करा देंगे, ठीक है, जिससे आपको प्रॉपर टाइम मिल सके रिवीजन में। चलिए अब देखते हैं बेसिकली हम क्या देखेंगे, डेल्टा। डेल्टा क्या होता है, हमने स्ट्रक्चर तो देख लिया डेल्टा का, ठीक है। तो अगर बात की जाए डेल्टा की तो ये जो है, अ, always form at the end of the river, ठीक है, हमेशा कहाँ बनता है, नदी के बिल्कुल अंत में, बिल्कुल किनारे पे, बिल्कुल अंतिम जो छोर होता है, अंतिम जो पॉइंट होता है नदी का, वहाँ ये बनता है, ठीक है। कहाँ बनता है, हमेशा नदी के बिल्कुल अंतिम पॉइंट पे, ठीक है। अब इससे एक और चीज़ आपसे पूछ ली जाएगी, और इससे क्या है, हमेशा एक फर्टाइल एरिया फॉर्म होता है, ठीक है। जहाँ डेल्टा बनेगा वहाँ पे जो सेडिमेंट्स का डिपोजिशन होगा तो उधर जो, अ, एरिया होगा वो कैसा होगा, बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होगा, ठीक है। यानी a fertile area formed by sediments deposition, ठीक है, okay, of a river at its mouth, ठीक है। अच्छा, फर्टाइल क्यों होगा? क्योंकि वो सेडिमेंट्स अपने साथ बहुत सारे अवसादों को, मतलब different different types of rocks, ठीक है, उनको बहा करके ला रही है, तो उनमें अलग-अलग मिनरल्स होंगे, तो वो क्या है, वहाँ पर जो कंसोलिडेट होंगे, जमा होंगे, बिल्कुल कहाँ पर, जो नदी का जो माउथ होगा, यानी बिल्कुल जो एंड पॉइंट होगा जहाँ पे नदी कहाँ मिल रही है, समुद्र के पानी में, ठीक है, तो वहाँ पर वहाँ की जो ज़मीन होगी बहुत ही ज़्यादा कैसी होगी, उपजाऊ होगी। डेल्टा की एक मेन जो फीचर होता है वो यही होता है। एंड अब हम देखते हैं बेसिकली Narmada river की लेंथ। अगर Narmada river की लेंथ की बात करी जाए, Narmada river की लेंथ की बात करी जाए तो ये कितनी है, ते एक हज़ार तीन सौ बारह, ठीक है, एक हज़ार तीन सौ बारह किलोमीटर इसकी जो टोटल जो पाथ की जो लेंथ है वो, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अगर इसकी ट्रिब्यूटरीज़ की बात करी जाए, ठीक है, इट्स ट्रिब्यूटरीज, ओके, यानी इसकी जो जितनी भी सहायक नदियाँ होंगी, सहायक नदियाँ तो काफ़ी सारी हैं, देखते हैं क्या क्या है। एक है तवा, तवा कह लो चाहे तावा कह लो, ठीक है, और एक है शेर, और दूसरी है शेखर, शक्कर, सॉरी ये चीनी वाला शक्कर नहीं है, नदी वाला शक्कर है, ओके। और देन इसके बाद है दूधी, ये क्या है, इसकी सहायक नदियां हैं, किसकी, Narmada river की, ओके। अब नेक्स्ट जो इससे बाद में चीज़ है वो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके लिए, आप उसे ध्यान से सुनना, एग्ज़ाम में इतना पूछा जाता है उससे रिलेटेड, तो आप उसे मतलब ध्यान से सुनना, ठीक है। अब हम बात करेंगे Narmada river पे जो डैम बना हुआ है, बेसिकली कौन सा, सरदार सरोवर डैम, तो उसको बनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी, ठीक है।
अब चलो देखते हैं कि 1960 में, यानी इन 1960, ठीक है, तो उस टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थे हमारे भारत के, वो कौन थे? पंडित नेहरू, ठीक है। तो पंडित नेहरू थे उस टाइम के कौन? Prime minister. अब उस टाइम पे हुआ क्या कि जो है मध्य प्रदेश और गुजरात में, ठीक है, गुजरात में क्या थी? सूखे की समस्या थी, बहुत ज़्यादा ड्रॉट प्रॉब्लम थी। ओके, वहाँ पर क्या थी? बहुत ही ज़्यादा सूखे की समस्या थी। तो इस समस्या का हल करने के लिए, यानी इस समस्या का सॉल्यूशन निकालने के लिए वहाँ पर जो है एमपी में, एमपी में तो इंदिरा सागर डैम की बनाने की घोषणा की गई, ठीक है। और अगर बात की जाए गुजरात की, कहाँ पर? Narmada river पर। हमें Narmada river कहाँ से गुजरती है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। मध्य प्रदेश और गुजरात दोनों चीज़ थी उसमें, ठीक है। और गुजरात में सरदार सरोवर डैम बनाने की क्या करी गई? घोषणा करी गई। तो ये कहा गया कि भाई मध्य प्रदेश में जहाँ नर्मदा गुजरती है वहाँ हम बना देंगे इंदिरा सागर डैम, और गुजरात में हम बना देंगे सरदार सरोवर डैम, ठीक है। अब हुआ ये कि डैम का जब निर्माण हो रहा था, ठीक है, मतलब डैम का जब निर्माण हो रहा था तो रास्ते में कुछ जो लोकल जो पीपल्स थे उनकी जगह आ रही थी, ठीक है। तो बेसिकली हुआ क्या, डैम का निर्माण होते समय जिन व्यक्तियों की ज़मीन जा रही थी उनसे मुआवजा देने का वादा तो किया गया, ठीक है, मुआवजा दिया जाता है हर एक व्यक्ति को अगर कोई सरकारी निर्माण हो रहा हो तो उनसे वादा तो किया गया, लेकिन कोई भी मुआवजा दिया नहीं गया, ठीक है, मतलब उनके साथ ये धोखेबाजी हो गई, ठीक है। तो इस चीज़ के अगेंस्ट, मतलब इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए मतलब जो है उन्नीस सौ पचासी में एक कमेटी का निर्माण हुआ। मतलब उन्नीस सौ पचासी तक ये दिक्कत हमारी चली, मतलब उन्नीस सौ साठ से ये शुरू हुआ, उन्नीस सौ पचासी तक लगभग मान लो कितने साल हो गए, पच्चीस सालों में कोई भी मुआवजा दिया नहीं गया, ठीक है। तो इसको अगेंस्ट करने के लिए, ठीक है, एक प्रोग्राम शुरू किया गया, कौन सा? नर्मदा बचाओ कमेटी। ओके, नर्मदा बचाओ कमेटी, ठीक है। इसका क्या हुआ, गठन हुआ वहाँ पर। अब जिसकी अध्यक्ष थी, अगर इनकी इस कमेटी की जो अध्यक्ष थी वो कौन थी? मे मेधा पाटेकर, ठीक है, मेधा पाटेकर इसकी क्या थी, अध्यक्ष थी। ओके, अब हुआ ये कि उन्नीस सौ नाइनटीन एट्टी नाइन में मतलब ये कमेटी बन गई, थोड़ा सा प्रोटेस्ट वगैरह भी किया, लेकिन जो असल में जो नर्मदा बचाओ आंदोलन की जो शुरुआत हुई वो कब हुई थी? उन्नीस सौ सॉरी नाइनटीन एट्टी नाइन में, ठीक है। का क्या हुआ, नर्मदा बचाओ आंदोलन की शुरुआत हुई। वो किसने किया था? मेधा पाटेकर ने, ठीक है। ये हिंदी हिंदी में इंग्लिश में दोनों एक ही तरीके से लिखा जाएगा, नर्मदा बचाओ आंदोलन के नाम से ही, ठीक है, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर एक प्रोग्राम का, एक प्रोटेस्ट का नाम है, ना कि आप इसे ट्रांसलेट करके लिखेंगे। ओके, कब शुरुआत हुई? नाइनटीन एटी नाइन में। तो तब इसकी शुरुआत होने के बाद क्या हुआ, जो लोग थे वहाँ पर वो अड़तालीस घंटे तक अड़तालीस घंटे तक पानी में खड़े रहे थे, ठीक है। पानी में, नर्मदा जो रिवर थी उसके पानी में खड़े रहे। इतना लंबा इनका प्रो, प्रोटेस्ट चला था। तो फिर इसके बाद में क्या हुआ कि वर्ल्ड बैंक ने ये सब चीज़ें देखी कि वहाँ पर इस तरीके की दिक्कत आ रही है, तो वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड बैंक ने क्या किया, उन्नीस सौ छियानवे में इस आंदोलन पे विराम लगाया, मतलब यहाँ के लोगों को समझाया बुझाया, थोड़ा प्रेशराइज किया, फोर्स डाला उन पे, तो इस आंदोलन को क्या किया गया, ख़त्म किया गया, ठीक है। आंदोलन की समाप्ति की गई, ठीक है, समापन हुआ। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आप स्टार लगा लेना इस पर, ठीक है। आपके इसी एग्ज़ाम में नहीं, आपके सारे एग्ज़ाम में आएगा जिसमें जीएस आता है, ठीक है। अब अगर इसको देखा जाए, अब इस पर विराम तो लगा लिया, अब वहाँ के लोगों को मुआवजा भी दे दिया गया, सब कुछ हो गया, लेकिन सरदार सरोवर डैम का जो बेसिकली जो उद्घाटन हुआ था, इसका जो उद्घाटन हुआ वो कब हुआ? 2017 में। अ, किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी के द्वारा, मोदी जी के द्वारा, ओके, ठीक है। ओके गाइस, तो आपका ये Narmada river पूरा यहाँ कंप्लीट हो चुका है। जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपके एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं, सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है, Narmada river से रिलेटेड। अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे ताप्ती रिवर के बारे में। ओके गाइस, पढ़ते रहिए, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, अ, कोई भी सजेशन है वो आप दे सकते हो, ठीक है। कुछ भी प्रॉब्लम हो कमेंट में पूछिए, टेलीग्राम पे पूछिए, व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पूछिए, ठीक है, जहाँ पे आपको क-, कनेक्ट फील होता हो, ठीक है। Okay guys, take care.